तो Vivo V30E आ गया है और यहाँ पे हम compare करने वाले हैं इसको Motorola H50 Pro के साथ दोनों ही दोस्तों अंडर 30,000 के बढ़िया स्मार्टफोन है तो इन दोनों में से कौन सा बैतर है इस वीडियो में हम इन डीटल बात करेंगे तो बिना स्क्कियान तक इस वीडियो में साथ बने रहे हैं वीडियो आचा लगे तो लाइक कीजिए अगर आपने अभी तक टेक्सिन को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कीजिया हमारे फैमिली में जोर जाए तो सबसे पहले इसके डिस्प्ले के बारे में बात करते है दोस्तों यहां पे वीववी 30E में 6.78 इंचेस का कव्ड आमॉलेट डिस्प्ले देखने को मिलता है फूल HD डिस्प्ले के साथ जबकि इसक्राइस हमें तो रिजिलिशन थोड़ा ज्यादा है मोटरोला में लेकिन इतना ही नहीं इहां पे मोटरोला में आपको 144hz का refresh rate मिल रहा है यहां पे बहुत ही mood experience आपको होने वाला है और यहां पे दोस्तों Vivo V30E में आपको 120Hz का refresh rate देखने को मिल रहा है और brightness के बारे में बात करें तो Vivo V30E में आपको 1300 nits का brightness मिल रहा है यहां पे Motorola में 2000 nits का peak brightness देखने को मिल रहा है तो overall display को अगर compare करें तो यहां पे Motorola 850 Pro बहुत ही बड़िया निकल के आता है Vivo V30E के comparison में तो अभी performance के बारे में बात करते हैं तो performance में भी same ही scene है दोस्तों यहां पे Motorola में आपको Snapdragon 7 Gen 3 प्रोसेसर देखने को मिलता है जो की 4 nm वाला प्रोसेसर है यह भी same phone nanometer technology वाला प्रोसेसर है दोस्तों लेकिन इसमें आपको Antutu score करीबन 5 लाग 5.5 लाग के करीब देखने को मिलेगा तो definitely performance में आपको इसमें difference देखने को मिलेगा Motorola में थोड़ा अच्छा performance देखने को मिलेगा वह इसके बारे में बात करें तो यहां पे Vivo में Panta choice 14 मिलता है जो की best है Android 14 का operating system के उपर Motorola में Hello OS मिलता है जो की also best है Android 14 का operating system के उपर तो अभी camera के बारे में बात करते हैं यहां पे दोस्तों Vivo में आपको dual rear camera देखने को मिल रहा है जिसमें से primary camera है 50 megapixel का जिसमें आपको Sony IMX882 camera sensor देखने को मिल रहा है जो की बहुत अच्छी बात है दोस्तों साथी साथ 8 megapixel का एक ultra wide lens दिया गया है और हाँ इसके primary camera में आपको optical image stabilization भी देखने को मिल रहा है तो overall photography दोस्तों इसमें आपको बहुती बढ़िया आने वाला है विवों का camera है तो definitely आपको इसमें अच्छा photography experience होने वाला है और अभी Motorola के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको triple rear camera का setup देखने को मिल रहा है जहाँ पे आपको 50 megapixel का primary camera मिल रहा है optical image stabilization के साथ 12 megapixel का ultra world camera मिल रहा है जो की macro lens की तरह भी काम करेगा और उसके साथ 10 megapixel का एक telephoto lens मिल रहा है जो की दोस्तो टेली photo lens वीवो में नहीं दिया गया है यहाँ पे दिया गया है तो यह थोड़ा अच्छा बन जाता है दोस्तो लेकिन अगर picture quality के बारे में बात करें तो वीवो आपको थोड़ा अच्छा performance देखने को मिलेगा लेकिन camera module के बारे में बात करें जूम बगेरा के बारे में बात करें तो Motorola थोड़ा बहतर रहेगा तो overall camera performance में कहूंगा दोनों में आपको करीबन से मी देखने को मिलेगा लेकिन वीवो में थोड़ा अच्छा आपको experience होने वाला है और हाँ दोनों में आपको 50 megapixel का front camera मिल रहा है with eye autofocus और बैटरी के बारे में बात करें तो वीवो में आपको 5500 एमेज की बैटरी मिल रहा है with 44 watt fast charging लेकिन यहाँ पर Motorola में आपको 4500 एमेज की बैटरी मिल रहा है थोड़ा छोटा बैटरी है दोस्तों लेकिन fast charging बहुत ज्यादा दिया गया है 5G मिल जाता है dual 4G multi मिल जाता है Wi-Fi 6E मिल जाता है यहाँ पर वीवो में आपको Bluetooth 5.1 मिलता है Motorola में Bluetooth 5.4 वीवो में NFC नहीं दिया गया है दोस्तों लेकिन Motorola में दिया गया है बहुत अची बात है और इतना ही नहीं Motorola में आपको IP67 रेटिंग मिलता है जिसका मतलब अगर इसे पानी के अंदर डालेंगे पानी के अंदर जाके फोटोग्राफी करेंगे तो भी दोस्तों फोन को कुछ भी नहीं होने वाला है लेकिन यहाँ पे Vivo V30E में आपको IP64 रेटिंग मिलता है जो कि थोड़ा बहुत वाटर और डॉस्ट रेजिस्टन्स बन जाता है तो अब इन दोनों के प्राइस के बारे में बात करते है Vivo का दोस्तों दो वियरेंट आता है बेस वाला वेरेंट जो है वो है 8GB रामी 256GB टोस्टे रेज जिसका किमते दोस्तों 30999 रूपी और जो तो वाला वे रेनट 12GB रामी 256 6व Adapt रे एक रहाट बस 1000 रुपे काईजी difference है तो दोनों same price range में आते हैं तो इस same price range में आपको Motorola में अच्छा display मिल रहा है अच्छा performance मिल रहा है NFC मिल रहा है, अच्छा IP rating मिल रहा है बहुत सारा चीज अच्छा मिल रहा है वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरू बताई अच्छा लगा तो लाइक कीजिए अगर आपने अभी तैक फिन को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कीजिए और हमारे फैमिल में जोड़ जाएए प्लीज तैक फिन के और एक नए वीडियो में तब तके लिष्टे से अब बाई